आज प्रधानमंत्री मोदी को एक और तोहफा देना है जो सामरिक रूप से देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। मैं जिक्र कर रहा हूं शिंकुला टनल की, जिसकी एक औपचारिक विस्फोट प्रधानमंत्री मोदी करगिल Drass से ही करेंगे और यह सच्ची श्रद्धांजलि होगी देश के उन वीर सपूतों की जिन्होंने 1999 में शहादत दी थी। किस तरह से इस टनल के बन जाने से जो करगिल और साथ ही लेह का पूरा इलाका है, यह शेष भारत से 12 महीने जुड़ा रहेगा।
बिल्कुल, आज का दिन जो है एक खास दिन है, एक श्रद्धांजलि देने का दिन है, एक खुशी का दिन मनाने का है। और ऐसे समारोह पे जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है एक टनल का इनॉग्रेशन कर रहे हैं, जो न सिर्फ जम्मू कश्मीर बल्कि हिमाचल को जो भी है लद्दाख से जोड़ के रखेगा। हर सीज़न में जो है अब आप लद्दाख आ सकते हैं, क्योंकि करगिल का जो इलाका है, जोजिला टॉप जो श्रीनगर से होते हुए लद्दाख की तरफ जाता है, ये करीबन तीन से चार महीने बर्फबारी के कारण जो है बंद रहता है। हालांकि सोनमार्ग को भी जो है करगिल के साथ जोड़ने के लिए टनल्स पे काम चल रहा है और उम्मीद की जा रही है कि अगले एक दो सालों में जो है उस पर काम पूरा होगा। और ये पूरा रीजन जो लद्दाख का है ये पूरी तरह से देश के साथ जुड़ा रहेगा, पूरी कनेक्टिविटी होगी। और हिमाचल के साथ जिस टनल का वो आज नींव पत्थर रखने जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और लोगों का मानना है कि पिछले कई सालों में जब से देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बने हैं तब से काफ़ी बदलाव देखने को मिला है। जवानों का जोश हौसला जो है वो काफ़ी बुलंद है और काफ़ी डेवलपमेंट्स भी जो है पूरे रीजन में, न सिर्फ जम्मू कश्मीर में बल्कि लद्दाख में भी देखने को मिल रही है। जी
जी, मनीष भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मनीष IndiaTV के डिफेंस एडिटर भी हैं। और मनीष, ये जो शिंकुला पास है जिसका जिक्र अभी मंजूर भी कर रहे थे, इसके बन जाने से नीमू पद्म दारचा जो सड़क है वो 12 महीने जोड़े रखेगा लद्दाख वैली करगिल को सीधे शेष भारत से, और जो जांस्कर वैली का भी इलाका है वो भी इसके चलते हिमाचल प्रदेश के साथ जुड़ जाएगा। सामरिक रूप से कितना महत्वपूर्ण हो जाएगा ये रोड, ये टनल आने वाले वक्त में?
अमित, पिछले 10 सालों में भारतीय इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर काफी अहम भूमिका प्रधानमंत्री के नेतृत्व में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने निभाई है, क्योंकि बजट एलोकेशन सबसे ज्यादा हुआ है। इसीलिए आज वर्चुअली पहली बार 15,800 फीट की हाइट पर एक ऐसी टनल का शिलान्यास यानी ब्लास्ट होने वाला है, शुरुआत होने वाली है, जो पहले कभी किसी ने कल्पना नहीं की थी। दो सौ छियानवे किलोमीटर का नीमू पदम धारचा रोड बन जाने से ये ऑल वेदर रोड पहले ही बन गया था, लेकिन अब जो ये शिंकुला जो कि 15,800 की हाइट पर है, इस पे टनल बन जाने से 4.1 किलोमीटर का जो ये रास्ता था जो बेहद दुर्गम था, सारे कर्व्स यहां पर हैं। रोड यहां पर चार से छह महीने तक रास्ता बंद हो जाता है, ट्रुप मूवमेंट में काफी दिक्कत है। अगर हिमाचल प्रदेश से 826 किलोमीटर की लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के लद्दाख के इलाके में जाना है तो वहां पहुंचना मुश्किल था, लेकिन ये 4.1 किलोमीटर की टनल महज तीस मिनट में इसे भारतीय सेना के जितनी भी टैंक्स हैं, आर्टिलरी गन्स हैं, ट्रूप मूवमेंट है, आसानी से हिमाचल प्रदेश से भी एंटर कर सकेगा ये लद्दाख की तरफ। तो ये स्ट्रैटेजिक तौर पर इसकी इंपॉर्टेंस है और इसीलिए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के डीजी खुद मौजूद हैं। उसके अलावा जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे डेवलप करने के लिए उसको बजट एलोकेशन लगातार इंक्रीज किया गया है। पिछले सालों में करीबन 300 ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो कि बॉर्डर ऑर्गेनाइजेशन ने तैयार किए हैं। तो ये एक स्ट्रेटेजिक महत्व है। उसके अलावा ये लद्दाख के लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण टनल होगी, क्योंकि जब यहां पर मौसम खराब होता है या फिर जब एयर कनेक्टिविटी या रोड कनेक्टिविटी खत्म हो जाती है इसकी श्रीनगर से, तो उस दौरान हिमाचल का ये रूट यानी बहुत इंपॉर्टेंट होगा। शिंकुला टनल, उसके अलावा पहले भी उमलिंगला पास, उसके साथ साथ जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया है वो बड़ा महत्वपूर्ण है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट दिन है इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो कि लद्दाख को कनेक्ट करेगा। वो है पदम धारचा नीमू का ये टनल जो शिंकुला पे बनेगा और 15,800 फीट की हाइट पर इसे तैयार किया जाएगा। इसे बनने में करीबन दो से तीन साल का वक्त लगेगा। आज इसकी ऑफिशियल ब्लास्टिंग होगी। तो ये समझ लीजिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जहां Drass में मौजूद हैं तो सांकेतिक तौर पर ये सीधा
जी बिल्कुल, और मुझे लगता है मनीष, आप, मंजूर और मैं, हम तीनों ही, हमें तीनों को मौका मिला है कि हम इस इलाके में गए हैं, इस इलाके की परेशानियों को हमने देखा है, कठिनाइयों को हमने देखा है और तारीफ करनी होगी मौजूदा सरकार की, क्योंकि जिस तरह से जिसका जिक्र अभी मनीष कर रहे थे, नीमू एक ऐसी जगह है जो लेह को लेह के और श्रीनगर के बीच में पड़ता है, एक अहम भारतीय मिलिट्री का बेस है। उस इलाके में 2017 में जब मुझे जाने का मौका मिला था तो उस वक्त वहां पर एक बेली ब्रिज हुआ करता था। उस बेली ब्रिज के चक्कर में करीब करीब आधा घंटा 45 मिनट तक लंबी वहां पर ट्रैफिक जाम लग जाता था और समझिए कि ऐसे इलाके में एक एक मिनट कितना अहम होता है। लेकिन जब 2020 में वहां जाने का मौका मिला, जिस वक्त वहां पर स्टैंड ऑफ चल रहा था चाइना के साथ, उस दौरान हमने वहां पर जाके देखा कि वहां पर एक ब्रिज बनकर तैयार है, वहां से टू वे ट्रैफिक है और जिसके चलते कोई ट्रैफिक जाम वहां नहीं लगता है। मंजूर, प्रधानमंत्री मोदी ने जब सत्ता संभाली, जब वो दिल्ली आए, उसके बाद से जिस तरह से मनीष ने बताया कि पूरे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के जरिए जो बॉर्डरी इलाके हैं, सर्दी इलाकों में कई काम किए गए, जिसमें एक बहुत महत्वपूर्ण इस वक्त टनल जो बनकर तैयार होने जा रहा है वह है जोजिला पास। इस इलाके में इस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर का होना कितना जरूरी है, ना सिर्फ सामरिक तौर पर बल्कि साथ ही आम लोगों के लिए भी, नागरिकों के लिए भी।
बिल्कुल अमित, ये जो इलाका है यहाँ से हमारी सरहदें जो है चीन और आ, पाकिस्तान से जुड़ती है, इसलिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि ये रास्ता अगर सालों भर खुला रहता है, क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है कि नवंबर के महीने से जब कश्मीर में बर्फ़बारी का सीज़न शुरू हो जाता है तो ये इलाका जो है पूरी तरह से कट ऑफ हो जाता है। और इसी को देखते हुए 2014 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहली बार देश के प्रधानमंत्री बने तो सबसे पहला आ, जो टारगेट था वो यही था कि किस तरह से इन एरियो को जो है इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट की जाए और विकास हो, ताकि ये इस तरह के रास्ते जहां से हमारी सरहदें पाकिस्तान और चीन से मिलती है वहां पर ज़्यादा से ज़्यादा काम हो, सिक्योरिटी फोर्सेस को किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। और यही कारण है कि न सिर्फ जोजिला टनल बल्कि अब हिमाचल को भी जो है लद्दाख के साथ जोड़ने की जो है वो तैयारी जो है वो शुरू की जा रही है। तो निसंदेह ही यह अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, खासकर उन जवानों के लिए जो पूरी तरह से छः महीने जो है विंटर्स के दौरान कट ऑफ हो जाते थे, लेकिन आने वाले समय में जो है आपको लद्दाख और करगिल की तस्वीर जो है देश के दूसरे राज्यों से भी बिल्कुल अलग दिखेगी। जी।